तो आज की वीडियो में हम लोग इस क्वेश्चन का आंसर निकालने वाले हैं। ये क्वेश्चन आईआईटी में आया हुआ है, चलिए इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि R1 और R2 अगर पैरेलल में होता है तो उसके उसका इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं। R E Q equal to R one into R two by R one plus R two. इसी मेथड का यूज करके हम लोग इस क्वेश्चन को बनाएंगे। तो हम लोग इसका इक्विवेलेंट सर्किट बना लेते हैं। ये आता है वन थ्री फोर और थ्री, इसे हम ओम में है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। इसमें करंट निकालेंगे, current is equal to V by R, V twenty four है और आर सबको ऐड करके मिलेगा तो आई आएगा twenty four by eleven. Circuit के इस वाले पार्ट को हम यहाँ पे बड़ा करके बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं दो पैरेलल में वोल्टेज सेम रहता है, तो I two twenty is equal to I one five होगा, फाइव फाइव कट जाएगा तो फोर, तो आएगा I two by I one is equal to one by four. तो I I two by I one का रेशियो निकल गया वन बाई फोर, और I one plus I two हम लोग को पता है ट्वेंटी फोर बाई इलेवन। इन दोनों का यूज़ करेंगे तो हम लोग सॉल्व के सॉल्व करके निकाल सकते हैं I one और आई टू का वैल्यू। तो इक्वेशन था I one I one x है तो आई टू फोर एक्स है, और I one plus I two का सम हम लोग जान रहे थे ट्वेंटी फोर बाई इलेवन है, तो इन दोनों को एक्स के टर्म में डाल दिए तो four x plus x equal twenty four by eleven, तो five x equal twenty four by eleven, तो एक्स आएगा ट्वेंटी फोर बाई फिफ्टी फाइव। इससे हम लोग I one निकालेंगे twenty four by fifty five और आई टू निकालेंगे फोर से मल्टीप्लाई करके, क्योंकि फोर एक्स था, ninety six by fifty five. तो ये था इस क्वेश्चन का answer. Thanks for watching, see you in the next video.